एक पहाडी के नीचे रामगर नाम का एक गाव था। गाव के सारे जानवर हरी घास खाने के लिए सुबह उसी पहाडी के उपर बसे जंगल में जाते और शाम होते होते घर वापस आ जाते थे। हर दिन की तरह लक्षमी नाम की एक गायान्य गायों के साथ उसी पहाडी के जंगल में घास खाने के लिए गई थी. वो हरी घास खाने में इतनी ज्यादा प्रसंथी कि वो कब एक शेर की गुफा के पास पहुँच गई, उसे पता भी नहीं चला. शेर अपनी गुफा में सो रहा था और वो पिछले दो दिनों से भूखा भी था. जैसे ही लक्षमी शेर की गुफा के पास पहुँची, गाय की खुशबू से शेर की नींद खुल गई. वो शेर धीरे धीरे गुफा से बाहर आया और गुफा के बाहर गाय देखकर खुश हो गया. शेर ने मन ही मन सो पुचा कि आज उसकी दो दिनों की भूख मिच जाएगी. वो इस तंदुरुस्त गाय का ताजा मास खाएगा और यह सोचकर उसने एक तेज दहार लगाए. लक्षमी शेर की दहार सुनकर डर जाती है. जब वो अपने आसपास देखती है, तो वहां दूर दूर तक उसको क मुझे दो दिनों से कोई शिकार नहीं मिल रहा था. मैं भूखा था. शायद इसलिए भगवान ने मेरा पेट भरने के लिए तुझे मेरे यहां पर भेजा है. आज मैं तुझे खाकर अपनी भूख मिचालूंगा. शेर की बात सुनकर लक्षमी दर जाती है. वो रोते शेर से कहती है. मुझे जाने दो, मुझे मत खाओ. मेरा एक छोटा बच्चा है, जो अभी सिर्फ मेरा ही दूद पीता है और उसे घास खाना अभी तक नहीं आया है. लक्षमी की बात सुनकर शेर हस्ते हुए कहता है. तो क्या मैं अपने हाथ में आये शिकार को ऐसे ही जान दो. मैं आज अपने बच्चडे को आखिरी बार दूद पिला दूंगी और उसे बहुत सारा प्यारा करके, कल सुबह होते ही तुम्हारे पास आ जाओंगी. फिर तुम मुझे खा लेना और अपना भूखा पेट भर लेना. शेर लक्षमी की यह बात मान जाता है और धमकी देते हुए कहता है कि अगर कल तू नहीं आई तो मैं तेरे गाव आऊंगा, फिर तुझे और तेरे बेटे दोनों को खा जाऊंगा. लक्षमी शेर की यह बात सुनकर खुश हो जाती है और शेर को अपना वचन देकर गाव वापस चली जाती है. वहां से वह सीधे अपने बच्छडे के पास जाती है. उसे दूद पिलाती है और बहुत सारा प्यार करती है. फिर बच्छडे को शेर के साथ हुई सारी घटना बताती है और कहती है कि उसे अब अपना ख्याल खुद ही रखना होगा. वो कल सुबह होते ही अपना वचन पूरा करने के लिए शेर के पास चली जाएगी अपनी मां की बाते सुनकर बच्छडा रोने लगता है दूसरे दिन सुबह होते ही लक्षमी जंगल की तरफ निकल जाती है और शेर की गुफा के सामने पहुँचकर शेर से कहती है अपने वचन के अनुसार मैं तुम्हारे पास आ गई हूँ अब तुम ले रहा था तुम अपने वचन की पक्की हो मैं इससे बहुत प्रसन हुआ तुम अब अपने घर और बच्छडे के पास वापस जा सकती हो इसके बाद वे उस गाय को गौ माता होने का वर्दान भी देते हैं और उसी दिन के बाद से सभी गायों को गौ माता कहना शुरू कर देते हैं तहानी से सीख हमें जान की बाजी लगाते हुए भी अपने दिये हुए वचन को पूरा करना चाहिए यही हमारे द्रिर व्यक्तित्व को दर्शाता है